Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो देखिए, ईवीएस की जो है कल क्लास हुई थी एंड रेगुलर बेसिस पे होती है, जिसमें कॉन्सेप्चुअल आपको देखने को मिलता है, जो कि बार बार पूछा जाता है। और कल सुबह जो मैंने ईवीएस की क्लास ली थी उसके क्वेश्चंस के लेवल काफ़ी अच्छे थे। वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को जो अभी ऑनलाइन एग्जाम हुआ था उसमें जो पूछा था वही था। तो जिसने भी अभी तक नहीं देखा है आप चैनल के प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट पे ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम में रिपीट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, जिससे कि आप ईवीएस में तो ईवीएस में कम से कम आप 28 नंबर तो लेकर ही आएँ, उतनी आपकी तैयारी होनी चाहिए। और ये तैयारी आपकी कैसे एकदम बढ़िया होंगी, जब आप हर दिन जो है जो भी मैं आपको कराती हूँ अगर आपने वो अच्छे से किया तो आपके नंबर बहुत अच्छे आएंगे। अदरवाइज़ बहुत लोगों को ईवीएस में डर लगता है। तो देखिए आज जो है मैं ईवीएस में आपको पता है कि पंद्रह नंबर की पेडागॉजी आती है और पंद्रह नंबर की कॉन्सेप्चुअल होते हैं। पेडागॉजी आज मैं आपको कराऊंगी सो that आपका पेडागॉजी का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए, आपकी अंडरस्टैंडिंग कितनी है आज वो आपको पता चलेगा। आप पंद्रह में से अगर पेडागॉजी जो है अगर फोर्टीन भी कर ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अभी तक आपने पेडागॉजी बहुत पढ़ा होगा कि पेडागॉजी पेडागॉजी ये सारी चीज़ आप सुनते आ रहे हैं। तो आज जो है आप मुझे बताइएगा कि आपके कितने सही हुए हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर आप देखिए एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर ईवीएस का उद्देश्य निम्न में से कौन सा होना चाहिए। अगर आपने मेरी वीडियो देखा होगा वो 10 साल के पेपर का जो निचोड़ है उसका लिंक मैं दे दूंगी या फिर चैनल पे देख लीजिएगा। उसमें मैंने टैग वर्ड्स भी बताए हैं और मैंने ये आपको पूरा पी जो है लिख कर भेजा हुआ है Telegram पर, तो वही अपने माइंड में रखिएगा। पॉजिटिव पूछे तो पॉजिटिव आंसर देना है, नेगेटिव पूछे तो नेगेटिव आंसर देना है, बस इतना ही है इसमें। तो इसमें क्या पूछा है कि एनसीएफ 2005 के अनुसार, और एनसीएफ 2005 बहुत अच्छे से मैंने आपको कराया ही है, अगर वो वीडियो नहीं देखा है आपने तो ज़रूर देखिए, उसमें मैंने कुछ क्वेश्चंस कराए हैं एंड कुछ मैंने उसमें थ्योरी भी कराई हुई है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसने नहीं देखा है वो ज़रूर देखिएगा। एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर ईवीएस का उद्देश्य जो है इसमें से क्या होना चाहिए। वन टू फाइव पर ईवीएस जो है उसका उद्देश्य क्या होगा। तो अगर आप जो है टीचर बन जाते हो तो आप बताइए इसमें से क्या चीज़ें जो हैं राइट होंगी। पहला देखिए, लिंग संबंधी मतलब जेंडर विषयों की तथा हाशियाकरण के मुद्दे मुद्दों पर समालोचना करना, क्या ये होना चाहिए, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ये देखिए, to critically address gender concerns and issue of marginalisation, जो हाशिए पे होता है उसकी बात हो रही है इसमें। या फिर दूसरा, बच्चे की कंठस्थ करने की कला का विकास करना, रोट लर्निंग को तो एनसीएफ में एकदम लिखा ही हुआ है कि इसको गलत ही करना है। अब ये देखिए तीसरा, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस के सीखने में वर्णन के महत्व पर जोर देना। आपको वर्णन जो ये डिस्क्रिप्शन वाली जो चीज़ें होती हैं जिसको डिस्क्रिप्शन बोलते हैं, इस पर आपको महत्व पे जोर नहीं देना है, क्योंकि एक छोटा सा बच्चा जो है वो डिस्क्रिप्शन अगर आप कर रहे हैं तो वो नहीं समझ पाएगा जब तक कि आप उसको करके ना सिखाएं। चौथा देखिए, वातावरण संबंधी प्रमुख मुद्दों को पहचानना व प्रत्याहन करना, मतलब आप क्या करो, रिकग्नाइज करो एंड रिकॉल करो एनवायरनमेंट इश्यूज को ऑफ प्राइमरी कंसर्न्स पे। तो क्या ये चीज़ें सही होंगी कि आप पहचानो और उसका प्रत्याहन करो? क्या जो है अगर आपने किसी इशू को, कोई भी मुद्दा आया, ठीक है, आपने इसको रिकॉल किया, एंड उसको रिकॉग्नाइज, रिकॉग्नाइज किया किस पर, एक प्राइमरी कंसर्न्स पे, मतलब एक प्रमुख मुद्दे के रूप में। तो क्या ये चीज़ जो है एनसीएफ के अकॉर्डिंग इस पर जो है एनसीएफ ने इस पर जोर दिया है या नहीं? तो अगर आपको थोड़ा भी आइडिया हो तो इसकी भी बात नहीं हुई है, ना ही वर्णन के महत्व पर जोर देना है आपको कोई भी डिस्क्रिप्शन वाली चीज़ें, ना ही कंठस्थ करना है। ये देखिए, लिंग संबंधी विषयों की तथा हाशियाकरण के मुद्दों पर समालोचना करना, ये एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर ईवीएस का मुख्य उद्देश्य जो है होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसमें क्रिटिकली एड्रेस करेगा जेंडर को, जेंडर कंसर्न्स को। कंसर्न मतलब क्या होता है? चिंता, क्योंकि आपको पता है कि जेंडर डिस्क्रिम-, डिस्क्रिमिनेशन, जो जेंडर भेदभाव है वो काफ़ी ज़्यादा है। एंड इशू ऑफ मार्जिनलाइजेशन, मतलब कि जो हाशिए पे खड़े जो व्यक्ति होते हैं, आपको पता है कि जो बहुत से ऐसे लोग हैं जो जिन्हें आज भी जो चीज़ें मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है, ऐसे लोगों के बारे में, प्लस जो जेंडर है, ये दोनों काफ़ी एक सेंसिटिव मुद्दा भी होता है। तो इनको क्या करना है, आपको एड्रेस करना है। अगर आप इसको एड्रेस करके बच्चों को सिखाएंगे तो इससे क्या होगा, उनका जो कॉन्सेप्ट है उन्हें भी कुछ एग्जाम्पल आप दिखाएंगे कि देखो समाज में ये सारी चीज़ें होती हैं, और आप क्लास के ही किसी बच्चे का एग्जाम्पल लेकर दिखाइए, अगर उसके घर में ऐसा कुछ होता है, उससे क्या करेगा बच्चा, सीखेगा। कॉन्क्रीट एग्जाम्पल आपको देना है। तो option number one is right, और बाकी के तीनों जो है एकदम गलत हैं। तो जब भी कुछ ऐसा लगे कि आपको जेंडर संबंधी सब्जेक्ट एंड जो हाशियाकरण है उसके मुद्दों पर क्या करना चाहिए, क्रिटिकली उसको एड्रेस करना चाहिए। समालोचना का मतलब एड्रेस करना। तो चलिए हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन 77, और ये है थीम से रिलेटेड। प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की एकीकृत मतलब इंटीग्रेटेड प्रवृत्ति को निम्न में से कौन अनुमोदित करता है? इंटीग्रेटेड का मतलब आपको पता ही है, जिसमें आप एक सब्जेक्ट को दूसरे से अगर आपने रिलेट करके पढ़ाया, जैसे ए देखिए, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान तथा पर्यावरण शिक्षा की अवधारणाओं एवं मुद्दों का एकीकरण, क्या ये होता है? या फिर बी, बच्चा अपने पर्यावरण को एक संपूर्ण रूप में देखता है, या फिर सी, यह थीम पर आधारित है, या डी, इसमें विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान के विषय तथा उप विषय शामिल हैं। अब ये देखिए, ये 77 का कौन सा क्वेश्चन जो है इसमें सही होगा, आप खुद बताओ। ए तो एकदम सही है, मैंने हमेशा बताया है, ईवीएस अगर स्टार्टिंग से आप पढ़ रहे हो कि उसमें साइंस भी है, सामाजिक विज्ञान तथा पर्यावरण शिक्षा, इनके कॉन्सेप्ट का क्या है, जो भी इश्यूज हैं उनको एकीकरण करके पढ़ाया जाता है, मतलब इंटीग्रेट करके। इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है कि आप एक सब्जेक्ट को दूसरे तीसरे ऐसे ही अलग-अलग सब्जेक्ट के साथ कोरिलेट करके पढ़ाएं। बी देखिए, बच्चा अपने पर्यावरण को एक संपूर्ण रूप में देखता है। यस, बच्चा जहाँ पर भी रहता है वो उसका जो एनवायरनमेंट है वो उसको एज अ होल देखता है, ठीक है, ये भी बात सही है। सी देखिए, यह थीम पर आधारित है। यस, आपको पता ही है कि इसमें 6 थीम्स जो हैं आपको पढ़ना ही है, जो कि कई बार पूछा हुआ एग्जाम में, तो ए बी सी सही है। डी गलत है क्योंकि इसमें विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान के विषय तथा उप विषय शामिल है, ये गलत है। तो A B C is right, option number 2 is right. तो ये तीनों पॉइंट जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ये हमेशा ध्यान रखना है। तो देखिए 78 का क्वेश्चन, निम्न में से ईवीएस के शिक्षा के संबंध में कौन सा सही है, और जिसने कल एनसीएफ की क्लास देखी होगी वो इसको आराम से कर लेगा क्योंकि टू द पॉइंट वही लिखा हुआ है।
इसलिए एनसीएफ आप सभी को पढ़ना काफ़ी ज़रूरी होता है। देखिए, अनुभव द्वारा सीखना, यस, आपको बच्चे के एक्सपीरियंस से सिखाना है। अनुभव का मतलब यही होता है लर्निंग थ्रू एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस जो भी होगा उसके थ्रू ही आपको सिखाना है। दूसरा, मूर्त से अमूर्त की ओर शिक्षा, यस, मूर्त मतलब कॉन्क्रीट, बच्चे के सामने जो भी चीज़ें हैं पहले उसे सिखा, बाद में आप उसको जो उसके सामने ना हो इमेजिन करने की आपको उसके अंदर कैपेसिटी को जो है पैदा करना चाहिए। तो बी भी सही, सही है। सी देखिए, ज्ञात से अज्ञात, जो पता है पहले उसको उसके थ्रू सिखाइए, उसके बाद से आपको अज्ञात की ओर जाना है। तो ये दोनों एकदम सही है। डी, ईवीएस का प्रासंगिक स्वरूप, मतलब ईवीएस क्या है, एक कॉन्टेक्चुअल नेचर है, क्या ये सही है? अब बहुत से लोगों को पता होगा कि contact, contextual nature of EVS, EVS जो है एक कॉन्टेक्चुअल नेचर का मतलब कि उसमें बहुत से आपने देखा होगा, अगर बच्चे का आप थ्री टू फाइव की बुक्स देखें तो उसमें बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट भी लिखे होते हैं जिसको आप क्या करोगे, एक एक्सपेरिमेंट, एक एक्टिविटी के द्वारा जो है सारी चीज़ें आप सिखा सकते हो। तो ईवीएस का नेचर कैसा है, कॉन्टेक्चुअल नेचर है, ये भी सही है, जिसे ना पता हो आज से याद रखना। तो ये सारे पॉइंट्स सही है, ए बी सी तथा डी जो है इसमें राइट है, option number one is right. अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सेवेंटी नाइन। अभी देखो ये थीम से क्वेश्चन पूछा है, ईवीएस के पाठ्यक्रम का थीम कौन सा है। अब आप बताओ इसमें जो भी पाठ्यक्रम, अगर आपने जो सिक्स थीम्स जो कि मैंने आपको Telegram पे भी भेजा हुआ है, तो आप बताइए इसका क्या हो सकता है। पाठ्यक्रम का थीम क्या है? कार्य एवं खेलकूद, चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं, जानवर या फिर पेड़ पौधे, इसमें से क्या होगा? तो इसका थीम क्या है? चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं, मतलब things we make and do. Option number two is right, things we make and do ये क्या है? थीम है। तो इसको आपको याद रखना है। थीम आप एकदम अच्छे से याद कर लेना, उसमें एक जो है एक थीम के अंदर जो सब थीम है उसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी, एनसीईआरटी का की ईवीएस पुस्तक का अंतरिक्ष में सुनीता आधारित है। एनसीईआरटी की ईवीएस की जो पुस्तक है उसमें एक चैप्टर होगा अंतरिक्ष में सुनीता, ये किस पे आधारित है? ये क्वेश्चन है। रोजमर्रा की चुनौतियों पर है, असल जीवन की घटनाएँ हैं, या फिर वास्तविक लोग तथा उनके अनुभव हैं, या फिर वास्तविक स्थान है। तो ये कुछ चैप्टर से भी पूछता है पैडागॉजी में, तो याद रखना है अंतरिक्ष में सुनीता ये किस पर हो सकता है? चुनौ रोजमर्रा का तो है नहीं, ना ही असल जीवन की घटनाएँ हैं, ये वास्तविक लोग और उनके खुद के एक्सपीरियंस पे आधारित है अंतरिक्ष में सुनीता, कि उसका अनुभव क्या है, वो खुद, क्योंकि अगर आप कोई काम खुद करते हैं तो आपका एक्सपीरियंस सब कुछ अलग होगा दूसरे इंसान से। तो ये क्या हो गया? Option number three is right, वास्तविक लोग तथा उनके अनुभव। तो देखिए ये 81 नंबर का जो क्वेश्चन है हम वो देखते हैं। सबसे पहले देखिए इसमें क्या लिखा है कि खाद्य पदार्थों के खराब होने तथा अपव्यय को संबोधित करने के लिए निम्न में से कौन से संसाधन का सुझाव उपयुक्त है। मतलब खाद्य पदार्थ जो है कोई उस खराब हो रहा है, उसके शॉर्टेज पे, उसके स्पॉइलेज पे आप इसमें से कौन सा संसाधन जो है सबसे ज़्यादा उपयुक्त मानेंगे जिससे कि आप ये सारी प्रॉब्लम्स को क्या करें, शेयर कर सकें। तो देखते हैं ऑप्शन।
परिवार के अनुभवों एवं पारस्परिक क्रियाओं को खाद्य परीक्षण से संबंधित व्यक्ति से साझा करना, या फिर इस विषय पर श्रव्य दृश्य मतलब ऑडियो वीडियो व्याख्या एवं विचार विमर्श, आप एक लेक्चर या फिर एक डिस्कशन स्टार्ट कर दें, या फिर सोच मतलब थिंक, स्याही मतलब इंक, जोड़ा मतलब पेयर एंड साझा मतलब शेयर। सबसे बेस्ट क्या होगा, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि इसका option number one is right, क्योंकि क्या है कि एक परिवार के अनुभव, जो परिवार के अनुभव है एंड पारस्परिक क्रियाओं मतलब इंटरेक्शन को खाद्य परीक्षण से संबंधित व्यक्ति से साझा करना, जो कि जो व्यक्ति जो है खाद्य परीक्षण से संबंधित होगा, अगर आप उससे शेयर करोगे तो वो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी। यही चीज़ यहाँ पर भी लिखा है कि शेयरिंग फैमिली एक्सपीरियंसेस, फैमिली के एक्सपीरियंस, अ, जो भी अनुभव हैं उनको शेयर करें, and interaction with a person, एक ऐसे आदमी के साथ इंटरेक्ट करें, पारस्परिक क्रिया करें जो कि खुद किस में इन्वॉल्व हो, फूड प्रिजर्वेशन में, खाद्य पदार्थों के परीक्षण में। तो उससे क्या होगा, सबसे ज़्यादा यही अच्छा रिसोर्सेज होता है कोई भी चीज़ समझने का जो उसमें खुद इन्वॉल्व हो। तो option number one is right. तो चलिए 82 क्वेश्चन देखते हैं। ईवीएस में एक शिक्षक, एक टीचर जो है निम्न में से किसके अंतर्गत, मतलब इन सब में बताना है, स्वच्छता अभियान चला सकता है। इस चारों में से किसके अंतर्गत जो है एक टीचर स्वच्छता अभियान चला सकता है। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। प्रोजेक्ट जिसको परियोजना बोलते हैं, प्रदत्त कार्य जिसे असाइनमेंट बोलते हैं, क्षेत्र भ्रमण जिसे फील्ड विजिट बोलते हैं, एंड प्रयोगात्मक कार्य जिसमें आप प्रयोग करते हैं एक्सपेरिमेंट। तो सबसे बेस्ट इसमें से क्या होगा जिससे कि एक बच्चा जो है वो स्वच्छता अभियान जो है वो चला सकता है। तो 82 का क्या होगा, एक प्रोजेक्ट वर्क, असाइनमेंट में कुछ नहीं होगा क्योंकि आपको स्वच्छता अभियान चलाना है तो उसके लिए सबसे बेस्ट क्या होता है, आपको एक प्रोजेक्ट बनाओ। और प्रोजेक्ट में क्या होता है कि सारे जो बच्चे होते हैं एक ग्रुप बन जाता है। मान लीजिए आप क्लास में एक टीचर हो, आपने 4-5 बच्चों का ग्रुप बना दिया, आप उनको प्रोजेक्ट दे दीजिए स्वच्छता अभियान, उससे वो रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगा बच्चा कलेक्ट करेगा, न्यूज़पेपर से निकालेगा, जो भी चीज़ें होंगी। तो ये सबसे बढ़िया एक टीचर के अकॉर्डिंग जो है ये स्वच्छता अभियान चला सकता है एज अ प्रोजेक्ट के द्वारा। असाइनमेंट से नहीं होगा, ना ही फील्ड क्षेत्र भ्रमण से स्वच्छता अभियान को आप करा सकते हैं, क्योंकि कई बार होता है कि ईवीएस में हम क्षेत्र भ्रमण को अच्छा मानते हैं, बट आपको क्वेश्चन के हिसाब से जाना है कि स्वच्छता अभियान चलाने के लिए एक प्रोजेक्ट तैयार कीजिए, उसके हिसाब से चलिए। एक्सपेरिमेंट भी इसमें कोई भी चीज़ नहीं है कि आप इसका एक्सपेरिमेंट करें। तो option number one is right, project के द्वारा। तो 82 का याद रखिएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है 83। अब ये देखते हैं एनसीईआरटी के ईवीएस के अध्याय 15, मतलब एनसीईआरटी का जो ईवीएस का बुक है उसके चैप्टर नंबर 15 में कक्षा 5 की है वो, उसी से कक्षा 5 में उसी से ठंडा उसी से गर्म, कोई चैप्टर का नाम होगा उसी से ठंडा उसी से गर्म। और एक चीज़ और है, ईवीएस के लिए जो ना 3 टू 5 की जो बुक्स होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए होती है क्योंकि डायरेक्ट जो है यहीं से क्वेश्चन जो है पुट होते हैं एग्जाम में। तो अगर आपके पास हो बुक तो आप पढ़िए, नहीं तो अगर आपने केवल पीवी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कर लिया तो भी आपका हो जाएगा। तो क्या है, उसी से ठंडा उसी से गर्म नामक डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा रचित एक कहानी का प्रयोग किया गया है। तो इस कहानी का मुख्य उद्देश्य जो है क्या विकसित करना है, उसी से ठंडा उसी से गर्म ये है। तो जिसने वो कहानी पढ़ी होगी वो तो कर लेगा, नहीं पढ़ी है तो आज से याद रखना।
क्या जल चक्र के प्रत्यय का उसमें डिफाइन किया गया है, या फिर संघनन की क्रिया मतलब कंडेंसेशन जो होता है, या फिर जो प्राथमिक स्तर पर सांस लेने और छोड़ने की प्रक्रिया की समझ, या फिर छात्रों की रुचियां। अब इसमें मैं आपको एक चीज़ बता रही हूँ, उसी से ठंडा उसी से गर्म, इसमें क्या है, सांस लो एंड उसको छोड़ने की प्रक्रिया की जो समझ है उसको इस कहानी में विकसित किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, उसी से ठंडा उसी से गर्म, मतलब सांस आप लो और सांस छोड़ो, इसी की प्रक्रिया को उसमें अच्छे से समझाया गया है। तो option number three is right. अब 84, ईवीएस की शिक्षा में रचनात्मक मूल्यांकन का संचालन करने का सबसे उपयुक्त उद्देश्य क्या है? रचनात्मक मतलब जो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है, और एक होता है सम्मेटिव। सम्मेटिव आप लास्ट के आ, मतलब साल के एंड में करते हो, अंत में करते हो, और फॉर्मेटिव असेसमेंट आप करते रहते हो। ऐसा नहीं कि इसको आपको एक बार में, इसमें आप बच्चे का जो है हमेशा मूल्यांकन करते रहते हैं। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? विद्यार्थियों की मात्रात्मक एवं गुणात्मक प्रगति को संबोधित करना, विद्यार्थियों के विषयानुसार प्रगति का आकलन करना, विद्यार्थियों को अंक एवं श्रेणी देना, या फिर फोर विद्यार्थियों को अगली कक्षा में पदोन्नत करना, मतलब अगली कक्षा में भेजने के लिए। तो इसका राइट आंसर है, सबसे बेस्ट है कि आप जो है फॉर्मेटिव असेसमेंट में क्या करते हो, जो बच्चे हैं उनका मात्रात्मक एवं गुणात्मक, उनकी जो प्रगति कैसे हो रही है उसको संबोधित करने के लिए आप रचनात्मक मूल्यांकन करते हो। जैसा कि इंग्लिश में आप देख सकें, address the quantitative and qualitative progress of the students. आपको दोनों करना है, मात्रात्मक भी करना है और गुणात्मक भी करना है, और इन्हीं को संबोधित करने के लिए रचनात्मक मूल्यांकन का जो है उपयोग किया जाता है। तो option number one is right. आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने सही हुए हैं। अब 85 देखते हैं। ईवीएस का शिक्षक सदैव अपने पास एक डायरी व कलम रखता है तथा अपने छात्रों के प्रतिदिन के अर्थपूर्ण एवं दिलचस्प व्यवहार का अवलोकन करता है। तो शिक्षक किस चीज़ का प्रयोग कर रहा है इसमें से आपको बताना। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है, फिर भी लोग गलत गलत करते हैं। आपको ध्यान रखना है कि एक टीचर जो है वो डायरी एवं कलम रखता है अपने पास, और जो भी उसके छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके हर दिन का अर्थपूर्ण और जो भी दिलचस्प, दिलचस्प का मतलब होता है कोई एक अच्छा उसमें दिख गया होगा उसको व्यवहार, उसका ऑब्जर्वेशन करता है जो कि इंटरेस्टिंग हो उसका बिहेवियर उस टाइप का। तो शिक्षक क्या प्रयोग कर रहा है, क्या देखिए यहाँ पर, अगर आप यहाँ से देखें, एनेक्डोटल रिकॉर्ड का कर रहा है, मतलब जिसे दृष्टांत वर्णन उपकरण बोलते हैं, या फिर पोर्टफोलियो जिसमें फाइल होता है उसमें आप लिखते हैं बच्चे के बिहेवियर हर चीज़ के बारे में, या फिर रेटिंग स्केल आप उसको रेट कर रहे हो वन टू थ्री फोर, या फिर ए बी सी डी ऐसे ग्रेड कर रहे हो, या फिर चेकलिस्ट। चेकलिस्ट का मतलब होता है कि अगर बच्चे का सब बढ़िया है तो येस और नहीं है तो नो। चेकलिस्ट में यही होता है येस और नो। तो क्या कर रहे हो आप इसमें, किस चीज़ का जो है इंसान यूज कर रहा है, वो क्या कर रहा है, एक एनेक्डोटल जो है टूल का यूज कर रहा है, क्योंकि एनेक्डोटल जो रिकॉर्ड होता है उसमें आप क्या करते हो, उसमें बच्चे का हर दिन का जो भी उसने मीनिंगफुल और जो उसका इंटरेस्ट बिहेवियर आपने ऑब्जर्व किया होता है वो लिखते हैं। और एनेक्डोटल का यही परिभाषा भी है कि आप जो है किसी का प्रतिदिन का मीनिंगफुल या फिर उसका कुछ एक अलग ही बिहेवियर हो जो एकदम आपको अलग दिख रहा हो, डिफरेंट हो, इंटरेस्टिंग हो, उसको आपने क्या किया, डायरी में लिख लिया। तो ये आपने किस चीज़ का टूल का यूज किया है, ये करने के लिए आपने एनेक्डोटल टूल का यूज किया है, पोर्टफोलियो का नहीं। तो option number one is right. 86 देखते हैं, निम्न में से कौन सा ईवीएस के आकलन का सूचक हो सकता है? मतलब ईवीएस का आपको आकलन करना है, उसमें इसमें से कौन सा सूचक हो सकता है? तो चलिए देखते हैं। पहले देखिए, ऑब्जर्वेशन होगा, सहयोग मतलब हेल्प, याद मतलब स्मृति मेमोरी, या फिर प्रत्याहान जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रिकॉल। रिकॉल का मतलब आप, जैसे कोई चीज़ आप बार बार रिकॉल कर रहे हो उसे बोलते हैं। तो इसमें से ईवीएस के आकलन का सूचक क्या हो सकता है? क्या ऑब्जर्वेशन होगा या फिर कोऑपरेशन जो एक दूसरे से सीखते हैं? तो देखिए इसका बेस्ट ऑप्शन निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर नहीं आ रहा है तो एलिमिनेट कर दीजिए कि क्या इसमें से जो है वो नहीं हो सकता है। तो क्या याद होगा? याद तो बिल्कुल भी नहीं होगा। या फिर रिकॉल कर रहे हो आप कोई चीज़ बार बार, वो भी नहीं होगा। आकलन का सबसे बेस्ट होता है कि आप ऑब्जर्व करें और सहयोग मतलब कोऑपरेशन, जिस कोऑपरेशन टीचिंग में जहाँ पर एक दूसरे के साथ बच्चे सीखते हैं, ये सबसे बेस्ट सूचक है। तो ऑप्शन नंबर वन, केवल A and B. Next question है 87, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक अपनी कक्षा में वास्तविक चुनौती हैं। पर्यावरण अध्ययन का जो शिक्षक है वो अपनी कक्षा में वास्तविक चुनौती है किस चीज़ के लिए? पहला, विद्यार्थियों को सूचना देना, विद्यार्थियों को कार्यपत्रक देना, या फिर विद्यार्थियों को सीखने का अवसर देना, या फिर गृह कार्य देना। इसका सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या होगा कि आप क्या करो, जितना ज़्यादा हो सके बच्चों को सीखने के लिए मौका दो, अवसर दो। और ये सबसे ज़्यादा वास्तविक चुनौती इसलिए है क्योंकि इसको आप, इसमें आपको हमेशा थॉट प्रोसेस करना होगा कि क्या आप ऐसा करो जिससे बच्चे जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज हो सकें, सीख सकें। तो option number three is right. 88 पे चलते हैं। निम्न में से क्या पर्यावरण अध्ययन के सीखने का प्रभावशाली संसाधन है जिसमें सबसे इफेक्टिव लर्निंग हो, वो सबसे बेस्ट इसमें से रिसोर्स क्या है? तो चलिए देखते हैं। पहला है कविताएं और कहानियां, दूसरा पर्यावरण शिक्षा की पाठ्य पुस्तक, तीसरा है कार्यपत्रक या फिर दृश्य। अब ये कार्यपत्रक क्या होता है, वर्कशीट जिसे बोलते हैं, ठीक है, वर्कशीट। तो इसमें से सबसे अच्छा क्या हो सकता है? अगर आपको पर्यावरण अध्ययन सिखाना है बच्चों को, छोटे बच्चे हैं, तो उसमें सबसे बेस्ट क्या होता है कि कविताएं और कहानियों के माध्यम से सिखाइए, टेक्स्ट बुक से बिल्कुल भी नहीं। आप एक वर्कशीट दे दो बच्चे को, ना तो उसमें लिखना आ रहा है ना कुछ आ रहा है, क्या फ़ायदा होगा? केवल देख के अब क्या बच्चा सीख सकता है? बिल्कुल भी नहीं। कहानियाँ और कविताओं में क्या होता है, बच्चों को बहुत इंटरेस्ट आता है और यही सबसे अच्छा मेथड होता है कोई भी चीज़ सिखाने का। Option number one is right. 89, निम्न में से क्या पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों के अतिरिक्त एक महत्वपूर्ण संसाधन हो सकता है? मतलब टेक्स्ट टेक्स्ट बुक के अलावा भी इसमें से क्या जो है इंपॉर्टेंस हो सकता है? तो चलिए देखते हैं। समुदाय के सदस्य जो community of members of the community, पठन सामग्री, रीडिंग मटीरियल्स, विज्ञान प्रयोगशाला, साइंस लैब या फिर संसार का मानचित्र, मैप ऑफ द वर्ल्ड, इसमें से क्या होगा सबसे छोटे से बच्चे को एक पाठ्य पुस्तक है, उसके अलावा जो है समुदाय के सदस्य जो मेंबर ऑफ कम्युनिटी होंगे उनसे वो ज़्यादा सीख सकता है। अगर बुक्स वगैरह आप ना पढ़ाओ तो उनको क्या करो, मेंबर्स ऑफ द कम्युनिटी से जोड़ दो, वहाँ से वो बच्चा सीख सकता है। रीडिंग मटीरियल से नहीं, वो छोटा सा बच्चा क्या साइंस लैब में करेगा, या फिर संसार का मानचित्र, इससे भी नहीं। तो सबसे बेस्ट है जितना ज़्यादा बच्चे जो हैं दूसरे लोगों से इंगेज होते हैं, जुड़ते हैं, ज़्यादा सीखते हैं। और ये है आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। आपको अगर सच में क्लास अच्छी लगी होगी तो आपने लाइक शेयर कर ही दिया होगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ऐसे ही आपको बहुत अच्छे अच्छे क्लासेस जो हैं एग्जाम तक देखने को मिलेगा। निम्न में से किस आकलन का पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों द्वारा आनंद लिया जाता है? इसमें से ऐसा कौन सा आकलन है जिसमें बच्चे को जो है बहुत मजा आता है ईवीएस की कक्षा में? तो चलिए देखते हैं। पहला, पोर्टफोलियो द्वारा आकलन, पेपर पेंसिल परीक्षण, मौखिक प्रश्न या फिर पेपर पेंसिल परीक्षण की प्रतिपुष्टि। इसमें सबसे बेस्ट जो है वो है 90 का 1 पोर्टफोलियो के द्वारा आकलन, और ये जो है पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों द्वारा जो है इसका आनंद लिया जाता है। पेपर पेंसिल में कुछ भी नहीं कि आप पेपर पेंसिल टेस्ट ले रहे हो, इससे कुछ नहीं होता है। उसमें आप ना बच्चे का क्या देख पाओगे कि बच्चे ने कितना पढ़ा है, बस वो कागज़ पे मान लीजिए लिख दिया। कुछ बच्चे जो होते हैं वो नहीं उतना लिख पाते हैं, वो वर्बली ज़्यादा एक्सप्रेसिव होते हैं, वो रिटर्न में नहीं सब कुछ कर सकते हैं। और कुछ बच्चे होते हैं जो ओरल क्वेश्चन आपने देखा होगा उसमें नहीं ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं, बट वो रिटिंग में, राइटिंग में बहुत अच्छे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं होगी। पोर्टफोलियो द्वारा आकलन जो है इसमें बेस्ट है, तो option number one is right. देखिए ईवीएस हो, हिंदी हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, अगर आपको बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो इसका सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि चार ऑप्शन में से आपको जो सबसे बेस्ट लगता हो अपने अपने खुद से सोचे, वही सही होगा। इसमें आपको रटना नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं करना है, आपको बस अपना कॉमन सेंस यूज करना है। तो ये थी आज की पंद्रह क्लास, बताना कितना आपका स्कोर आया है। और साथ में जो भी दूसरे क्लासेस चलती हैं, हिंदी का पैसेज हो गया, सीडीपी हो गया, एसएसटी भी होता है, इंग्लिश, मैथ, तो सारे क्लासेस जो हैं आप ज़रूर देखिएगा, आपको इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और मन हो आपका तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.